जनपद में आवारा पशु गन्ने का भुकतान ना होने और विद्धुद विभाग द्वारा किसानों का उत्पीरन करने की विरोध में आज किसान यूनियन ने कलेक्टरेट पहुच कर विरोध प्रदर्शन किया जिलादीकारी को ग्यापन दिया साथी किसानों ने चेतावनी दी कि यदि उनकी समस्या का समाधान नहीं हुआ तो कलेक्टरेट के घहराव समें एत रेल रोको आंदोलन भी चलाए जाएगा मंगलवार को भार्दी किसान यूनियन के जिलादेहक्षे कविंद्र मलिक के नेतरत्व में सैकडो किसानों ने कलेक्टरेट का घहराव किया तथा जिलादीकारी को संबोधित एक ग्यापन दिया ग्यापन में आवारा पशु गन्ने के भुकतान के समस्या और विद्धुत विभाग द्वारा किसानों का उत्पिणन किये जाने पर रोष्ट वेक्ट करते हुए जिलादीकारी ने तुरन समस्या का समाधान करने की गोहार लगाई साथ ही चेतामनी दी कि यदि उनकी समस्या का समाधान नहीं किया जाता तो भविश में कलेक्ट्रेट का गेराव और रेल रो को आंदोलन किया जाएगा उदर गड़वाला खाप के अधेक्षिक किसान नेता बाबाश्याम सिंग ने बताया कि आज किसान पूरी तरह बरबाद होने की कगार पर है उनकी समस्या का समाधान नहीं किया जा रहा उन्होंने कमिशनर को भी अपनी समस्या से अवगत कराया था लेकिन प्रशाशन ने मिल मालिकों पर FIR दर्च कर अपना पल्ला जाड़ लिया उदर मिल प्रबंधक के लोग दो घंटे हिरासत में रहने के बाद बाहर आ गए पिछले साल का 220 करोण तक 47 का 100 करोण गरने का बकाया अभी किसानों का है जिसकी वज़ा से किसान आज खेतों की बज़ाए सडकों पर है किसान को तो परबाद करती है इप किसान मांग भी नहीं सकता अब कोई कहते हैं हम तो जेड़ चले गए ते और जेड़ गए नहीं तो गल्टे बटाया का जोड़ दिये जेड़ तो वह होग जो बिनना तस दिन राख रहे और उना पता भी चले तो सारा मामला दीश मीश हो किसान की कोई सुनने वड़ा नहीं है जब जब किसान की सुनवाइक नहीं होगी तो किसान रोड़ पहुंचे हैं किसानों के संग तीम सर से मिलने के लिए क्या पूरा मामला है मामले एक किसाण की नहीं हो कि बिजली वाग है जीलमत अमीन एक भी गwynub है कोई भी पहार तेन पाशिकर cioè की सानौ वार द्न हो और तोर से कोई पूरा-वार तो नहीं है किसाने क्यों इसे होगाव एक है जो चार प्शू किलिए तो पुलुन जमिन संधरा हिया खिए का सासन पर सासन बिलकुल जुटे मुकदमे किसान कपर लगा रहा हूँ किया अगर मारी सबस्षाओ का समाधान नहीं हो घृतिकारी तो अगला कतम धरना पर्दसन है, एनिस्चितकाल धरना पर्दसन है, उसमें रेज रोपने का भी परोग्राम है, प्रियम कारियर ले गेलने का एनिस्चितकाल का धरने का सेड़ने है। कॉमेंट के जरीए अपनी राए देना ना भूले।